हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saurabh. आज की वीडियो में आपको तीन ऐसे उपाय बताने वाला हूं जिन्हें अपनाकर आप आसानी से अपना वजन घटा सकते हैं। आज की इस भीड़ भाड़ वाली दुनिया में हर कोई जिम जाना पसंद नहीं करता, क्योंकि आज के समय में लोग इतने व्यस्त हैं कि वे जिम जाए बिना ही घर में बैठे बैठे कुछ न कुछ उपाय अपनाते हैं। इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बिना जिम जाए आप कैसे अपने शरीर को फिट रख सकते हैं और अपना वजन भी कम कर सकते हैं। इसके लिए आपको संतुलित आहार के साथ साथ कुछ अन्य उपायों को भी अपनाना होगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि वजन बढ़ने का मुख्य कारण क्या है। अपने शरीर को फिट कैसे रखें या वजन कम कैसे करें, ये जानने से पहले यह जानना बहुत जरूरी है कि वजन क्यों बढ़ रहा है। असंतुलित खाद्य पदार्थों जैसे पास्ता, पिज्जा, केक, ज्यादा खाना या अधिक मात्रा में चीनी का इस्तेमाल करना वजन बढ़ने के मुख्य कारणों में से एक है। ज्यादा सोना भी सेहत और शरीर के लिए हानिकारक है। संतुलित आहार न लेने और तली भुनी चीजों का सेवन करने से आप कभी भी फिट नहीं रह सकते। उपाय नंबर वन, प्रतिदिन सुबह सुबह पैदल चलें। यदि आप फिट रहना चाहते हैं तो आपको कुछ नियम अपनाने होंगे, जैसे रोज सुबह 20 से 25 मिनट तक नियमित रूप से सुबह सुबह पैदल चलें। इससे आप स्वस्थ और फ्रेश महसूस करेंगे। अगर आप प्रतिदिन 20 से 25 मिनट तक नियमित रूप से चलोगे तो लगभग 200 कैलोरी कम हो सकती है। इस उपाय से न केवल आपका वजन कम होगा, बल्कि यह उपाय आपको फिट भी रखेगा और साथ ही कई बीमारियों से भी छुटकारा दिलाएगा। उपाय नंबर टू, वजन कम करने के लिए संतुलित आहार की भूमिका। वजन घटाने व फिट रहने के लिए खाना मुख्य भूमिका निभाता है, इसलिए इसके साथ कोई समझौता न करें। किसी भी प्रकार की डाइटिंग आपको लंबे समय के लिए अच्छे परिणाम नहीं देगी। आप अपने आप को किसी भी प्रकार से किसी भी डाइट चार्ट से न जोड़ें, यह आपके शरीर को कमजोर कर सकता है। इसीलिए आप अपनी दिनचर्या में केवल संतुलित खाने पर ही ध्यान दें जो आपको चुस्ती फुर्ती दे सके। उपाय नंबर थ्री, पानी, फल और सब्जियों का सेवन। किसी को भी यह बताने की जरूरत नहीं है कि फल और सब्जियां खाना सेहत के लिए कितना फायदेमंद होती हैं। फल और सब्जियां स्वस्थ रहने के साथ साथ वजन घटाने में भी सहायक होती हैं। इसलिए कोशिश करें कि दिन में कम से कम दो बार फल जरूर खाएं। अधिक मात्रा में पानी पीना भी शरीर को फिट रखता है, क्योंकि पानी कैलोरी को कम करने में मददगार है और पानी पीने के बाद भूख भी कम लगती है। इसलिए भरपूर पानी पिएं और खुद को फिट रखें। सो गाइस, ये थे तीन ऐसे उपाय जिन्हें अपनाकर आप अपने वजन को कुछ हद तक कम कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।